तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आपको आज की इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं कि Apane Photo ka background Kaise change कर सकते हो मात्र एक क्लिक में, वो भी ट्रिक में बताऊंगा जो कि आपको एक क्लिक में चेंज करके दे देगा बिल्कुल फ्रेश और बिल्कुल आसानी से। आपको सिर्फ एक बार टच करना है। तो दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा, मैं आपको ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जो कि एक क्लिक में बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हो और उस बैकग्राउंड में किसी भी फ़ोटो को ऐड कर सकते हो, अपना फ़ोटो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हो। तो इस वीडियो को देखते रहिएगा। सिंपल सा दोस्तों, आपको प्ले स्टोर पे बहुत सारी एप्लीकेशन मिल जाती है जो कि दावा करती है कि बैकग्राउंड को चेंज कर दिया जाता है, लेकिन दोस्तों वहाँ पे कई सारी एप्लीकेशन फेक निकल करके आ जाती है और उसमें काम नहीं करता है। तो दोस्तों इसके लिए मैं एक बहुत सारी एप्लीकेशन को ढूंढा, उसमें से एक एप्लीकेशन को मैंने चूज किया है, जिसको चूज करके और मैं आपको बताऊंगा हंड्रेड परसेंट गारंटी कि आप कैसे चेंज कर सकते हैं अपना बैकग्राउंड सिर्फ एक क्लिक में। तो सिंपल सा आपको करना क्या है कि इस वीडियो को लाइक नहीं की हो तो यहाँ से एक लाइक तो बनता है, तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारी ऐसा इंटरेस्टिंग वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। कमेंट बॉक्स में आपको एक प्यारा सा comment करना है बैकग्राउंड इरेजर लिख करके, ठीक है, तो आप comment करना ना भूलिएगा। उसके बाद गाइज आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है और यहाँ पे सर्च बार में लिखना है आपको बी ए सी, ठीक है, और बैकग्राउंड इरेजर लिखना है आपको सिंपली। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया और उसके बाद इरेजर मैं लिखूँगा। इतना लिखने के बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर में एक ऐप इसका नाम दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे जो एप्लीकेशन है बिल्कुल ओरिजिनल एप्लीकेशन है और बिल्कुल अच्छे से काम करती है। ये एप्लीकेशन ऐसा काम करती है, आपको एक बार क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपका फ़ोटो का बैकग्राउंड बिल्कुल चेंज कर देगा। उसके बाद आप किसी भी फ़ोटो को अपने बैकग्राउंड में लगा सकते हो। यहाँ पे आपका फ़ोटो का पीएनजी बन जाएगा और उसके बाद अपना फ़ोटो को यहाँ पे किसी भी बैकग्राउंड के साथ ऐड कर सकते हो। उसके बाद मैं एक आपको ट्रिक भी बताऊंगा कि कैसे एक क्लिक में आप हटा सकते हो। तो सबसे पहले हम आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करके और ओपन करने के बाद इसको हम सारी डिटेल वन बाई वन हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद आपको कैसे इसमें क्लीन करना है अपना बैकग्राउंड तो बताते हैं हम आपको, ठीक है। तो जैसे गाइस हमने आ चुका है इस एप्लीकेशन के अंदर। अब आपको सिंपल सा करना क्या है कि यहाँ पे आपको लोड फोटो का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आपका गैलरी यहाँ से हो जाएगा ओपन और ओपन होने के बाद तो अपने गैलरी में आने के बाद उस फोटो को सेलेक्ट करना है जिस फोटो को आपने खींच करके रखा हुआ है अपने फ़ोन में। तो जिस भी फोटो को आप खींच रहे हो आपको सादा दीवार पे यानी कि वाइट दीवार हो या प्लेन दीवार हो उसी पे आपको जाकर के उस फोटो को क्लिक करना है ताकि पीछे कुछ ना आए और बिल्कुल प्लेन आए, ठीक है। तो सादा दीवार पे जा कर के खींच सकते हो, चाहे आप ग्रीन स्क्रीन पे भी खींच सकते हो। खींचने के बाद प्लेन होना चाहिए, बस आपको उस फोटो को क्लिक करके ओपन कर लेना है यहाँ पे। तो चलिए हम एक फ़ोटो यहाँ से ले लेते हैं। जैसा कि देख सकते हो कि हमने एक फ़ोटो को यहाँ पे ले लिया है। यहाँ पे एक एरो का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे डन करना है आपको। डन करने के बाद गाइज यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको आउटो का, यहाँ पे आपको आ जाना है। यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे एक एरो का ऑप्शन दिख रहा होगा, मैं उंगली से इधर उधर कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। उसके बाद इसको आपको जहाँ जहाँ से बैकग्राउंड को हटाना है वहाँ पर ले जा कर के इसको छोड़ देना है, जैसा कि देख सकते हो। तो यहाँ से मैंने ले जा कर के छोड़ दूँगा, आपके सामने मैं सारी चीज़ें करूँगा, यहाँ पे छोड़ दूँगा ले जा कर के, ये अपने आप हटा देगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे बहुत ही अच्छे से हटा सकते हो, जो कि आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ले जाके एरो को उस पर रख देना है। तो जैसा कि देख सकते हो कि ये बिल्कुल फ्रेश, बिल्कुल क्लीन हो जा रहा है, ठीक है। और यहाँ से मैं इसको सारी चीज़ें हटा हटा दिया हूँ, जैसा कि देख सकते हो। उसके बाद गाइस यहाँ पे बिल्कुल बैकग्राउंड हट चुका है और इस बैकग्राउंड में आप कुछ भी, किसी भी बैकग्राउंड को ऐड कर सकते हो। इसको सेट करने के लिए यहाँ पे साइन का निशान दिखेगा, डन करना है। और डन करने के बाद आपको कुछ छूटा हुआ है तो आप इसको भी क्लीन कर सकते हो। फिर से बैक आना है। बैक आने के बाद गाइज यहाँ पे आपको एक मैनुअल का ऑप्शन दिखेगा, मैनुअल पे आना है और यहाँ पे इसको जो एरो का निशान है इसको इधर उधर कर देना है और जहाँ जहाँ पे है वहाँ पर आप यहाँ से हटा सकते हो। उसके बाद यहाँ से सेव का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आप सेव कर सकते हो बिल्कुल आसानी से। तो ये फ़ोटो आपका पीएनजी बन चुका है। वहाँ पे जा कर के किसी भी फ़ोटो एडिटर में आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। आपको बैकग्राउंड जोड़ने का नहीं आता है तो मेरे को बताइएगा कमेंट बॉक्स में, हम इस पर भी वीडियो बना देंगे आपको कैसे बैकग्राउंड को ऐड करते हैं, ठीक है। उम्मीद है कि दोस्तों आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक।